हेलो फ्रेंड्स, welcome. मैं सिद्धांत स्वागत करता हूं आपका Paper Hacker Channel में। जैसा कि आप लोग जानते हैं, मैं आपको फाइव स्टेंजा करवा चुका हूं चैप-, इस चैप्टर के। का नाम है elegy written in a country churchyard written by Thomas Gray. तो आज मैं आपके लिए इसका सिक्स स्टेंजा लेकर आया हूं। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं, ठीक है। Full many a gem of purest ray serene, ठीक है। सेरेन का मीन्स होता है निर्मल, यानी कि आप पवित्र, सॉरी, ठीक है। Full many a gem of purest ray serene, यानी कि बहुत सारे जो निर्मल और शुद्ध हीरे मोती हैं। The dark unfathomed caves of ocean bear, जो समुद्र है वो उन समुद्र की गहराइयों में, गुफाओं में, समुद्र के अंदर जो गुफाएं होती हैं, समुद्र के अंदर जो, अ, पेड़ पौधे होते हैं, उनमें कहीं छुपे रहते हैं, खो जाते हैं। Full many a flower is born to blush unseen, और ऐसे ही बहुत सारे फूल होते हैं जो बहुत खूबसूरत उगते हैं, किंतु दुनिया की नज़रों से कैसे रह जाते हैं, अनदेखे रह जाते हैं। एंड वेस्ट इट्स स्वीटनेस, और अपनी जो मिठास है वो वेस्ट कर देते हैं, खराब कर देते हैं, अपनी खुशबू को खराब कर देते हैं। ऑन the desert air, कहाँ, रेगिस्तान की हवा में, क्योंकि वहां कोई देखने वाला होता ही नहीं है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसका रेफरेंस क्या है। This quatrain belongs to the extremely famous poem. ये जो क्वेट्रेन यानी कि ये जो फोर लाइंस हैं बिलोंग्स करती हैं, संबंधित हैं किससे, extremely famous poem elegy written in a country churchyard composed by Thomas Gray. In this poem, इस पोएम में the poet has lamented the death of the poor, यानी कि जो पोएट है वो विलाप करता है, लेमेंटेड मीन्स विलाप करना, दुख व्यक्त करना, the death of the poor, गरीब लोग जो हैं उनकी मृत्यु पर, विलेजर्स गरीब गांव वालों की मृत्यु पर। Who had the qualities to become great, जिनके पास क्वालिटीज थी, गुण थे, टू बिकमिंग ग्रेट, बड़ा बनने के, महान बनने के।
लेकिन बट रिमेन्ड अननोन, ये अननोन यानी कि इन्हें कोई भी नहीं जान पाता, of their poverty, because of their poverty, इनकी गरीबी के कारण, एंड लैक ऑफ अपॉर्चुनिटीज, और कमी पड़ जाती है इनको किसकी, अवसरों की कमी के कारण। पोएट इस स्टेंजा में बता रहा है कि जो गरीब लोग हैं वो उनके पास भी बहुत सारी क्वालिटीज होती हैं, उनमें भी बहुत सारी स्किल और टैलेंट्स होते हैं, लेकिन उनके पास अवसरों की कमी होती है और उस गरीबी और गरीबी के कारण जो है वो अपनी महानता को, अपने कार्यों तक, उनके टैलेंट को कोई भी देख नहीं पाता है। ठीक है, in the lines given here, जो ये लाइंस यहाँ पर दी गई हैं, the poet remarks about the potentialities, remarks बताता है पोटेंशियलिटीज को, क्षमता को, ऑफ दीज विलेजर्स, किसकी, गाँव वालों की, दैट रिमेन्ड सप्रेस्ड, जो अनजान रह जाती हैं, जिनको लोग नहीं देख पाते, नहीं जान पाते हैं। एक्सप्लेनेशन पढ़ते हैं। ग्रे रिमार्क्स दैट, ग्रे यहाँ पर ये बताना चाहते हैं कि देयर आर मैनी जेम्स, बहुत सारे ऐसे हीरे मोती होते हैं, दैट जो are not taken out of the mines, जो खान से नहीं निकाल जा, निकाल पाते, निकल पाते हैं, नहीं निकल पाते हैं, और डेप्थ्स ऑफ द ओशियन, या फिर नहीं निकल पाते हैं समुद्र की गहराइयों से, एंड हुज ग्लिटर, और जिनकी चमक रिमेन्स अनसीन, अनसीन रह जाती है, अनदेखी रह जाती है, अनडिस्कवर्ड, बिना जानी बिना खोजी हुई रह जाती है, by the eyes of people, लोगों की आँखों से। ठीक है, मोरेवर, और इससे ज्यादा, देयर आर न्यूमेरियस फ्लावर्स, बहुत सारी संख्या में ऐसे फूल हैं जो ग्रो इन अ डिजर्ट, रेगिस्तान में उगते हैं, एंड रिमेन अनसीन, और अनदेखे ही रह जाते हैं, and unenjoyed by any beholder, और कोई भी उनका तोड़कर आनंद नहीं ले पाता। देयर फ्रेगरेंस, उनकी जो खुशबू है, इज वेस्टेड, बर्बाद हो जाती है, खराब हो जाती है, इन द डिजर्ट एयर, रेगिस्तान की हवा में। The poet implies that there are several people, poet जो तात्पर्य है पोएट का, पोएट जो बताना चाहता है वो ये बात है कि देयर आर सेवरल पीपल, ऐसे बहुत सारे लोग हैं इस दुनिया में, in the world, who remain unadmired and unknown in spite of good qualities.
ऐसे बहुत सारे व्यक्ति हैं इस दुनिया में जो अनएडमायर्ड रहते हैं, बिना उनका टैलेंट कोई भी नहीं देख पाता, अनजान रहते हैं। इन स्पाइट ऑफ, किसके कारण? गुड क्वालिटीज दे पोजेस, जो उनके पास होती है। Their poverty restrains them from becoming famous, उनकी जो गरीबी है रिस्ट्रेंस रोकती है देम उनको, फ्रॉम बिकमिंग फेमस, उनको प्रसिद्ध होने से। ठीक है, ये बहुत छोटा सा स्टेंजा था आपका। ठीक है, अब इसके कमेंट्स पढ़ते हैं। This is one of the most popular stanza of this poem. ये जो स्टेंजा है वो मोस्ट पॉपुलर स्टेंजा है इसका, इस पोएम का। ठीक है, it is the spirit of a tribute, यह ट्रिब्यूट देने का एक स्पिरिट है। The poet that the poet has paid to these poor, जो दिया है किसने, पोएट ने इन गरीब लोगों को, साधारण गाँव वालों को। He calls them virtuous and noble, वह इनको बुलाता है धार्मिक, वर्चुअस मीन्स धार्मिक और महान। Like the gem and sweet charming and fragrant like the flower, जो चमकते हैं एक हीरे की तरह और खुशबू देते हैं एक फूल की तरह। This is the most beautiful metaphor that can be used to praise the noble qualities of man. यह सबसे अच्छा मेटाफर है यूज करने का, जिससे महान क्वालिटीज, जो बड़ी बड़ी क्वालिटीज हैं, गुण हैं, उनसे मनुष्य की प्रशंसा की जा सके। The villages are like the dark bottom of the ocean. जो विलेजेस हैं वो समुद्र का गहराई का एक हिस्सा है। और द डिजर्टेड फॉरेस्ट, और रेगिस्तान के अंदर किसकी तरह, फॉरेस्ट की तरह है, जंगल की तरह है। The they are born and they die unknown, वे जन्म लेते हैं और अनजान रूप से ही मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं। And unsung though they possessed great virtues. ठीक है, और कोई भी उनके लिए कोई भी गाना नहीं गाता, कोई भी उनकी तारीफ नहीं करता जिनका उनका अधिकार होता है, जिन गुणों के कारण उनका अधिकार बनता है। ठीक है, तो आज हमने ये सिक्स स्टेंजा कर लिया है। नेक्स्ट क्लास में आपके लिए और भी अभी इसके स्टेंजा बचे हुए हैं एक दो, तो मैं आपके लिए वो भी लेकर आऊँगा। ठीक है, अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अपने साथियों तक शेयर कर दें। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.